हिंदी माध्यम के सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और Prashnavali 5.2 में आगे बढ़ते हुए अब हम इसका तेरहवां क्वेश्चन बहुत अच्छे से हल करना सीखेंगे। प्रश्न दिया गया है कि तीन अंकों वाली कितनी संख्याएं सात से विभाज्य हैं। तो देखो, ये सवाल हम पे तभी बन सकता है जब हमें ये पता हो कि तीन अंकों वाली संख्याएं कहाँ से शुरू होती हैं और कहाँ पे खत्म होती हैं। तो मैं यहाँ पे रफ पेपर का यूज करके आपको सिखाता हूं, बड़े ध्यान से समझना। देखो, निन्यानवे एक ऐसी संख्या है जो दो अंकों वाली है और निन्यानवे के बाद क्या आता है, सौ। लेकिन जैसे ही सौ आता है तो सौ में तीन अंक हो जाते हैं, इकाई का अंक, दहाई का अंक और सैकड़ा का अंक। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि तीन अंकों वाली संख्याओं की शुरुआत सौ से होती है, क्योंकि सौ के पहले तो दो अंक थे तो ये तो दो अंकों वाली संख्या हो गई। तो सौ से हम आगे बढ़ेंगे तो एक सौ एक आ जाएगा, ये भी तीन अंकों का है तो ये भी तीन अंकों की संख्या मानी जाएगी। तो इसके बाद सौ से हम आगे बढ़ते जाएंगे एक सौ दो, ये भी तीन अंकों की है, एक सौ तीन, एक सौ चार, इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे एक सौ पाँच, एक सौ छह और आगे बढ़ते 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 हम नौ सौ निन्यानवे तक पहुंच जाएंगे। तो ये तीन अंकों की संख्याएं हमें मिलती जाएंगी। लेकिन हम नौ सौ निन्यानवे के बाद जब आगे बढ़ते हैं और एक हजार लिखते हैं तो ये तो चार अंक हो गए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, तो ये चार अंक हो जाते हैं। मतलब तीन अंकों की जो संख्याएं होती हैं वो सौ से शुरू होती हैं और नौ सौ निन्यानवे पे खत्म होती हैं। सौ और नौ सौ निन्यानवे के बीच में जितनी भी संख्याएं आएंगी वो सब तीन अंकों वाली होंगी। लेकिन सवाल में लिखा है कि तीन अंकों वाली वो संख्याएं हमें उन संख्याओं की श्रेणी बनानी है जो केवल सात से विभाज्य हों। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि हमें ऐसी कैटेगरी बनानी है, इन वैसी वैसी संख्याओं को हमें लेना है जो सात से पूरी पूरी बार विभाजित हो, ना दशमलव में उत्तर आए ना कुछ हो, सात से पूरी बार विभाजित हो, पूरी पूरी बार। तो हमने संख्याओं को सिलेक्ट करना शुरू किया। हमने सौ में भी सात का भाग दिया, एक सौ एक में भी दिया, एक सौ दो में भी दिया, एक सौ तीन में भी सात का भाग दिया, एक सौ चार में भी सात का भाग दिया और एक सौ पांच में भी सात का भाग दिया और ऐसे सब में दिया। लेकिन आपको ऐसा करना नहीं है, आपको सौ में भाग दे के देखना है, एक सौ एक में, एक सौ दो में, एक सौ तीन में, एक सौ चार में, और आप पाओगे कि इन चारों में एक सौ चार तक सात में कहीं भी पूरी पूरी बार विभाजित नहीं होता है, दशमलव में ही उत्तर आएगा। मतलब सौ, सौ में यहाँ पे सात का भाग दोगे तो दशमलव में उत्तर आएगा। 101 में भी 7 का भाग दोगे तो दशमलव में उत्तर आएगा। 102 में भी 7 का भाग दोगे तो दशमलव में उत्तर आएगा। लेकिन 105 में अगर 7 का भाग दोगे तो मैं आपके सामने यहां पे भाग देके बताता हूं कि हमने 105 लिखा और इसमें अगर हमने 7 से भाग दिया तो हम पहले 10 सिलेक्ट करते हैं, तो 7 एकम 7। तो आप देखोगे कि 10 में से 7 चले जाएंगे तो 3 बचेंगे। अब 7 का तो 3 में जाएगा नहीं, तो हमने 5 और उठा लिया तो 35 हो गया। अब आप लिखोगे कि 7 पौने पैंतीस, लिखोगे कि नहीं? तो देखो ये पूरी पूरी बार 35 में से 35 गया तो क्रॉस हो गया, कट गया, 0 उत्तर आएगा, यानी कि शेषफल 0 बचेगा, लेकिन उत्तर कितना आएगा? 15। इसका मतलब है कि 105 तीन अंकों वाली एक ऐसी संख्या है जो 7 से पूरी पूरी बार विभाजित है, बाकी ये नहीं थी। तो पहली संख्या हमें मिली कौन? 105, जो 7 से पूरी पूरी बार विभाजित है। अगर हमें पहली संख्या मिल गई है तो उसके बाद की संख्याएं खोजना बहुत आसान काम है, सिर्फ आपको उसमें 7 जोड़ते जाना है। यानी अगली संख्या कैसे मिलेगी? 105 में 7 जोड़ दोगे। अगली संख्या कैसे मिलेगी? 105 में जो 7 जोड़ा है उसमें भी 7 जोड़ दोगे, यानी 7 जोड़ जोड़ के फिर अगली संख्या कैसे मिलेगी? जो 105 में 7 जोड़ा था, फिर 7 जोड़ा था, अगले बार फिर 7 जोड़ दो तो अगली संख्या मिलती जाएगी। फिर फिर मेहनत करने की जरूरत नहीं है, फिर हर संख्या में 7 से भाग देने की जरूरत नहीं है। पहली संख्या बस निकाल दो तो 1 ना होगी, 2 ना होगी, 3 ना होगी, 4 ना होगी, 5 ना होगी, छठवीं तो होगी। तो एक संख्या जैसे ही आपको मिलेगी फिर बस उसमें 7 जोड़ते जाओ, तो अगली पहली संख्या तो 105 मिलेगी, दूसरी संख्या 105 में 7 जोड़ोगे तो दूसरी संख्या 7 और 5 12 की 2 हासिल आ जाएगी, 1 1 1, 112 हो जाएगी। फिर 112 में भी 7 जोड़ दिया तो देखो ये हो जाएगा 119। तो ऐसे आपको 105, 112, 119 इन सभी संख्याओं में 7 का भाग पूरी पूरी बार जाएगा। तो शुरुआत की 1, 2, 3 संख्याएं तो हमें मिल जाएंगी, लेकिन अगर हम आखिरी का पद भी अगर ज्ञात करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे आखिरी की 3 अंकों वाली संख्या कौन सी है? 999। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, 999 जो है वो तो हमने लिख लिया कि 999 में है, लेकिन 999 से हम पीछे की ओर घटेंगे तो 998 मिलेगी, फिर हम पीछे की ओर घटेंगे तो 997 भी होगी, क्योंकि 999 में 7 का भाग पूरी पूरी बार नहीं जाता।
तो हमने कहा कि भले ये तीन अंकों की है लेकिन सात से विभाजित आखिरी अंक नहीं है ये। पीछे गए क्योंकि आगे तो जा नहीं सकते क्योंकि आगे तो एक हजार है, तो फिर इसमें सात से भाग दिया नौ सौ अंठानवे में, इसमें भी नहीं गया, नौ सौ संतानवे में दिया, उसमें भी नहीं गया, फिर नौ सौ छियानवे में दिया, उसमें भी नहीं गया, नौ सौ पंचानवे में दिया, उसमें भी नहीं गया, तो फिर हमने नौ सौ चौरानवे में दिया सात का भाग, तो नौ सौ चौरानवे में सात का भाग पूरी पूरी बार चला गया। देखो कैसे, हमने नौ सौ चौरानवे लिखा और हमने सात का भाग दिया, तो सात एकम सात, पहली बार में नौ में से सात गई तो दो बचे। अब सात का दो में भाग नहीं जाता तो हमने नौ को उतार के लिख दिया यहाँ पे, तो उनतीस हो गया। अब सात चौके अट्ठाईस हो गया। अब उनतीस में से अट्ठाईस गया तो कितना बचा, एक बचा। ये चार जो है यहाँ पे लिखो, अब सात दूनी चौदह, यानी चौदह में से चौदह गया तो शेषफल जीरो। शेषफल जीरो के मतलब होता है कि पूरी पूरी बार भाग गया एक सौ बयालीस बार। इसका मतलब आखिरी वाली जो आखिरी वाला जो तीन अंकों की संख्या है जो सात से विभाजित होती है वो नौ सौ चौरानवे है। नौ सौ चौरानवे के बाद जितनी संख्या है वो सात से फिर विभाजित नहीं होती। क्यों नहीं होती, इसका रीजन मैं बता देता हूं। क्योंकि नौ सौ चौरानवे में अब अगला पद सात जोड़ने से ही आएगा, तो जब सात जोड़ोगे तो सात चार ग्यारह की एक हासिल आ जाएगी, एक नौ और एक दस का शून्य हासिल आ जाएगी, एक नौ और एक दस, तो अगली संख्या तो एक हजार एक होने वाली है जो कि चार अंकों की है, लेकिन हमें तो चाहिए तीन अंकों की, इसलिए केवल नौ सौ चौरानवे अंतिम वो संख्या होगी तीन अंकों की जो सात से विभाजित होगी। तो फिर हमने क्या दिमाग लगाया, हमने कहा चलो कैटेगरी बनाते हैं। तो हमने लिखा कि तीन अंकों की सात से विभाज्य संख्याएं इस प्रकार हैं। और फिर हमने बताया था कि जो पहली संख्या है वो क्या होगी, एक सौ पाँच। फिर दूसरी संख्या कितनी थी, एक सौ बारह। फिर उसके बाद अगली संख्या एक सौ उन्नीस और आखिरी वाली संख्या थी नौ सौ चौरानवे। तो इस तरीके से हमें ये एपी मिलेगी। ये एक एपी ही होगी। क्यों होगी एपी आपको पता है, क्योंकि इनमें सात सात का डिफरेंस है। लेकिन हमें ये पता करना है कि कितनी है ये संख्याएं, मतलब हमें एन का मान पता करना है। तो कोई भी समांतर श्रेणी हो उसका प्रथम पद हम सबसे पहले लिखते हैं। तो हमने लिखा प्रथम पद ए बराबर एक सौ पाँच है। फिर हम निकालेंगे सार्वंतर, तो हमने यहां पे लिखा सार्व अंतर डी बराबर, तो दूसरे नंबर के पद में से पहले नंबर का पद घटा देंगे, यानी एक सौ बारह में से हम एक सौ पाँच घटा देंगे, तो ये सात ही आएगा क्योंकि सभी के बीच में कॉमन डिफरेंस सात का ही है।
अब आखिरी पद को हम ए एन कहते हैं, तो हम लिखेंगे कि चूंकि जो ए एन है वो अपना नौ सौ चौरानवे है, तो लिख दिया कि ए एन नौ सौ चौरानवे है। तो ए एन का जो मान है, ए एन का जो फॉर्मूला है वो हम पे बनता है A plus N minus one into D. तो ए एन का फॉर्मूला रख दिया, बराबर है तो बराबर, और इसके बाद ये नौ सौ चौरानवे हमने लिख दिया। अब ए और डी के मान हमारे पास ऑलरेडी है, यहाँ पे हम ए और डी रखेंगे, एन मिल जाएगा, यही आंसर आ जाएगा। तो चलिए करते हैं। तो ए का मान कितना हो गया एक सौ पाँच प्लस एन माइनस वन और डी का मान कितना हो गया सात, तो डी की जगह पे कितना रखेंगे सात, और बराबर कितना हो जाएगा, तो बराबर हो जाएगा नौ सौ चौरानवे। अब जो एक सौ पाँच है इसका पक्षांतर इस तरफ करेंगे हम, यहाँ पे इम्प्लाई जेड का यूज भी कर सकते हैं। एक सौ पाँच इस तरफ ले गए तो यहाँ पे बचेगा एन माइनस वन और सात, और बराबर यहाँ पे आएगा नौ सौ चौरानवे माइनस एक सौ पाँच। अब आगे बढ़ते हैं तो एन माइनस वन ज्यों का त्यों लिखो और सात भी लिखो अभी ज्यों का त्यों, क्योंकि ये घटाना है। तो नौ सौ चौरानवे में से एक सौ पाँच घटाओगे तो आपको मिलेगा आठ सौ नवासी। ठीक है, अब यहाँ पे जो सात है ये गुणा में है तो गुणा वाली संख्या बटे में लेके आएंगे, तो एन माइनस वन ज्यों का त्यों बराबर आठ सौ नवासी और बटे कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। अब सात से ये अगर कटता है तो काट भी सकते हैं, तो चेक करते हैं। सात एकम सात बचेगा एक, हो जाएंगे अठारह, सात दूनी चौदह बचेंगे चार, हो जाएंगे उनचास, बिल्कुल कटेगा सात सतैया उनचास, तो एक सौ सत्ताईस बार ये कट जाएगा। ठीक है, अब माइनस का एक जो है इस तरफ लेके आ जाएंगे, तो n बराबर होगा एक सौ सत्ताईस और माइनस का एक इस तरफ आ जाएगा तो प्लस का एक हो जाएगा, तो n बराबर हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस। तो टोटल कितने पद होंगे, एक सौ अट्ठाईस पद होंगे। तो तीन अंकों वाली संख्याएं जो होंगी, जो सात से विभाज्य होंगी, वो होंगी एक सौ अट्ठाईस। तो लिखेंगे कि अतः तीन अंकों वाली, तीन अंकों वाली, तीन अंकों वाली सात से विभाज्य संख्याएं टोटल एक सौ अट्ठाईस है।
तो इस तरीके से ये प्रश्न तेरहवां आपको अच्छे से कर लेना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब आप इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको लिखना है, फिर इसके बाद ये वीडियो को पॉज करके लिखना है और इसके बाद यहाँ पे। उम्मीद है कि ये सवाल आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आ गया है तो वीडियो को लाइक करिएगा और प्लेलिस्ट से पढ़ दिएगा, नीचे प्लेलिस्ट की लिंक है, ठीक है। Thank you.